कि क्वार्शी थाने के मामला है कि पिछले तीन साल से एक साड़ साल का विक्ति जो एक तीन साल की नावालिक बच्ची को कहीं से उठाकर ले आये था आज उसकी उम्र लगभग 10 साल है और पिछले तीन वर्ष से उसे लगाता रेप करता आ रहा है और मेरे साथी हैं इन्होंन प्रशे थाने में तहरीर दी थी तो उसमें अफ़ायात तक दर्ज नहीं हो पाई तो उसी सिल्षले में हम सीयो साब से मिले और स्यो साब ने इस मामले का तुरंत संग्यान लेते हुए कि वार्ची थाने चार्ज को आधिश दिया और अभी फ़ाया दर्ज में जाएगी उम्रह किया और फाइर तक दर्ज नहीं होने थी आज इसी मामले को लेकर हम सब लोग यहां इखटे हुए और यह बात समझ में नहीं आती कि जिस व्यक्ति के पहले से 3-4 संताने हैं उसे गोद लेने की क्या जरूत पड़ी एक यह मांसित इनकी इस्तिती इतनी खराब हो ग यह हाँ रहा है और पोलिस तरह की लेकिन बच्चीनन पूरा बयां दिया है उसकी वीडियो रिक़ॉडिंग है और वही सारे साक्ष हमने सियो सावब के सामने रखे हैं और उसी के आदार पर एफाई अदर्ज हो रहा है जो जिस बाप ने कलियोगी बाप ने जिसको गोध रखा तेन साल की कन्या को उसके द्वारा भी उस पर लगातर बनाया जा रहा है कि इस समय योगी सरकार में भी पैसे लेदे के काम कर रहा है सेक्रोंस की दीटों है ना लाने हाजर हो रहा है अभी तक कोई कारवें निवी चार से खुमार है बच्ची की मरें आठ साल जार साल गया